तो गाइस सब सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं बनाने वाली हूँ nariyal ki barfi and please support कर दीजिए गाइस, प्लीज़ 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 सपोर्ट कर दीजिए। सो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर नारियल को मैंने अच्छे से फोड़ लिया, देख सकते हैं गंदा गंदा दिख रही है। के बाद हम इसको छिलके को ऊपर से निकाल देंगे, जैसे कि देख सकते हैं। इसके बाद इसको हम लोग या तो आप कद्दूकस कर लीजिए या फिर ग्राइंडर में घुमा दीजिए या फिर आपको जैसा आपको अच्छा लगे, ज़मीन सरल हो। सो यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला मेरे पास था तो मैं इसमें ट्राई करी बट इसमें नहीं हुआ, तो मैं मिक्सर में दोबारा से इसमें राउंड राउंड की तो अच्छे से मतलब वो हो गया। इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम जा रहा था, देख सकते हैं यहाँ पर मैंने शक्कर ले ली हूँ और दूध पाउडर, यहाँ पर कढ़ाई, इलायची। हम लोग का कढ़ाई हो गया है गरम। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे एक से डेढ़ चम्मच के समथिंग घी, ताकि हम लोग का जो कद्दूकस किया हुआ नारियल अच्छे से भुन जाए। गाइस आप लोग को दुकान में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कोई भी गेस्ट आए या कोई फंक्शन हो तो आप झटपट से बना सकते हैं इसको। और जो ग्राइंडर में घुमाया हुआ नारियल का बुरादा था उसको अच्छे से हम लोग को घी में पंद्रह से बीस मिनट, आई मीन समथिंग आधा घंटा के समथिंग इसको अच्छे से हम लोग को भून लेना है, जब तक कि इसमें तो थोड़ा थोड़ा पानी आता है ना वो अच्छे से सूख जाए। इसके बाद ये देख सकते हैं, इसके बाद मैं इसमें आधा मतलब आधा लीटर के समथिंग इसमें दूध ऐड कर रही हूँ, थोड़ा सा मलाई भी था ताकि और टेस्टी लगे। And please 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 guys support कर दीजिए, प्लीज़ सपोर्ट कर दीजिए। और देख सकते हैं छोटे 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 उबाल आना चालू हो गए हैं, ताकि पता चला है मेरे को कि दूध अच्छे से उबल उबल चुका है इसमें। और इसको हल्का हल्का चलाना है बीच बीच में, और याद रखिए फ्लेम ज़्यादा हाई नहीं होना चाहिए। और यहाँ पर मैं शक्कर ऐड कर रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग डालिएगा, कम या ज़्यादा। इसके बाद गाइस इसको अच्छे से हम लोग को सूखा कर लेना जब तक ये कढ़ाई छोड़े ना, बीच बीच में मैं लास्ट में आई मीन आगे मैं आपको बताऊँगी। सो यहाँ पर देख सकते हैं इसमें मैं डाल रही हूँ चार से पाँच पीस इलायची जो मैंने आपको पहले दिखा दी है। उसको अच्छे से हम लोग को कूट लेना है। इसके बाद इसको बीच बीच से चलाने रहना ताकि भी अंदर साइड ये बैठे ना नीचे साइड, ताकि हम लोग का बर्फ़ी थोड़ा जला जला फील ना हो। इसके लिए आपको बीच बीच में इसको अच्छे से चलाना है दो दो मिनट के गैप में। और इसके बाद मैं इसमें डालूँ अमूल का दूध पाउडर, क्योंकि दूध पाउडर में टेस्ट क्या ही बता दूँ, इतना टेस्टी लगा था ना बहुत ज़्यादा। और बहुत ही ईजी है गाइस, जो कि घर में सभी सामान मिल जाते हैं ना, तो आपको बाहर भी जाना नहीं पड़ेगा, थोड़ा सा जाना पड़ेगा दूध पाउडर लेने के लिए, बट बहुत ही ईजी है। और ये देख सकते हैं ये सूख गया है। अब हम लोग इसको प्लेट में खाली कर लेते हैं। सो अब इसको हम लोग को सबसे पहले इसको अच्छे से गोला करके और फ्रीजर में रख लेना पंद्रह से बीस मिनट के लिए, ताकि हम लोग काटने में कोई प्रॉब्लम ना जाए। सो ये देख सकते हैं अब हम लोग इसको कटिंग कर ले, एकदम स्मूथली कट रहा है और बहुत ही ज़्यादा शेप आया था बर्फ़ी का। Thank you, bye.